हेलो दोस्तों, welcome to Sk Gyan Study. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि bhinn ka jod, bhinn ka ghatao, bhinn ka guna और bhinn ka bhag एक साथ कैसे बनाया जाता है। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिए और आप जरूर bhinn ka jod ghatao guna bhag सीख जाइएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है छः बटा आठ और प्लस तीन बटे बारह। हमें क्या करना है, इनका सॉल्व करना है। तो हमें सबसे पहले एक लकीर खींच लेना है। उसके बाद नीचे जो दिया गया है हर, उसका हमें क्या कर लेना है, एलसीएम ले लेना है। अब आठ और बारह का हमें एलसीएम लेना है, तो हम यहाँ पर आठ और बारह का एलसीएम ले लेते हैं। तो दो से लगाते हैं, दो चौक आठ, दो छक बारह, फिर दो से लगाते हैं, दो दूनी चार, दो तिया छः। अब इसको हम गुना कर लेंगे, दो दूनी चार, दूनी आठ, तिया चौबीस, यानी आठ और जब बारह का हमें एलसीएम लिया तो हमें कितना आ गया, चौबीस। उस चौबीस को हमें यहाँ लिख लेना है। चौबीस को लिखने के बाद आप क्या करिए, इसी संख्या से, यानी जिस दोनों का आपने क्या लिया एलसीएम, उसी संख्या से आपको क्या करना है, इसमें भाग देना है। तो आठ से जब भाग देते हैं तो आता है हमें तीन, उस तीन को आप छः से गुना कर दीजिए तो तीन छः कितना हो जाएगा, अठारह, उसको लिख दीजिए, प्लस बीच में है प्लस दे दीजिए। फिर इस संख्या से आपको इसमें भाग देना है, यानी हर से, तो बारह दूना चौबीस, कितने बार में आता है, दो बार, उस दो को ऊपर से गुना कर दीजिए, दो तिया छः। अब क्या करना है, इस दोनों को जोड़ दीजिए, तो अठारह और छः जब जोड़ेंगे तो हमें कितना आ जाएगा, चौबीस। यहाँ पर चौबीस आ गया और नीचे भी एक चौबीस है, बटा चौबीस दे देंगे। यहाँ पर चौबीस बटा चौबीस आ गया। जरूरी नहीं है आपको इसी तरह आए, आपको कुछ भी आ सकता है। तो यहाँ पर हमें काट लेंगे तो यहाँ एक बटा एक आंसर हो जाएगा। ठीक, इस तरह आपने देखा कि bhinn ka jod कैसे हमने बना लिया है। आइए अब हम देखते हैं bhinn ka ghatao कैसे बनाते हैं। तो यहाँ पर क्या करना है, नौ बटे अठारह और एक बटे बारह का हमें भिन्न का घटा बनाना है। तो क्या करना है, सबसे पहले एक लकीर खींच लेंगे, खींच लिए मैं लकीर। उसके बाद क्या करना है, अठारह और बारह का एलसीएम लेना है। अठारह और बारह का एलसीएम कैसे लेंगे, तो अठारह और बारह लिख देंगे, फिर दो से लगाएंगे, दो नौ अठारह, दो छक बारह, फिर तीन से लगाएंगे, तीन तिया नौ, तीन दूनी छः, यानी हमें आ गया छः छः के छत्तीस। उस छत्तीस को यहाँ लिख लेंगे, लिख लिए। अब क्या करना है, अब हमें इससे भाग देना है। तो अठारह दूना छत्तीस, दो आया, दो से हमको गुना करना है, दो नमा अठारह हो गया, माइनस दे देंगे। फिर बारह तिया छत्तीस, तीन आया, तीन से इसको हमें गुना कर देना, तीन एकम तीन। अब अठारह में से तीन घटा लेंगे, अठारह में से तीन घटेगा कितना आ जाएगा, पंद्रह, पंद्रह बटा क्या आ जाएगा, छत्तीस। अब हमें जो कट रहा है इसको काट लेंगे। तो देखिए यहाँ पर तीन से कटता है तो हमें काट लेंगे, तीन से तीन पचे पंद्रह, तीन से बारह तिया छत्तीस, तो कट गया। तो यानी हमें आ गया पाँच बटे बारह, यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। अभी आपने देखा कि bhinn ka jod और bhinn ka ghatao कैसे बनाए हैं। आइए अब हम देखते हैं भिन्न का guna और bhinn ka bhag कैसे बनता है।
तो सबसे पहले आप क्या करिए, इस देखिए यहाँ पर, यहाँ तो इसके ऊपर हो गया bhinn ka jod ghata, नीचे हो गया भिन्न का गुना और भिन्न का भाग। सबसे पहले भिन्न का गुना बनाने के लिए ऊपर में अठारह और बारह, उससे आप नीचे वाली संख्या यानी बत्तीस और चौदह को काट सकते हैं, या आप नीचे वाली संख्या से ऊपर को काट सकते हैं। तो यहाँ पर हमने देखा कि दो से पहले दो नमा अठारह और दो से कट रहा है सोलह दूना बत्तीस। अब यहाँ पर चार देखें, काटते हैं हम चार से चार तिया बारह और चार चौक सोलह, कट गया। अब फिर देखिए यहाँ पर किसी संख्या से ऊपर नहीं कट रहा है, नीचे भी नहीं कट रहा। अब हम क्या करेंगे, दोनों को गुना कर देंगे, यानी नौ गुना तीन करेंगे तो नौ तिया सत्ताईस आ जाएगा, और नीचे हमें चौदह गुना चार करेंगे, चौदह चौक कितना आ जाएगा, छप्पन आ जाएगा। इस तरह आपने भिन्न का गुना भी बनाना सीख गया। आइए हम भिन्न के भाग बनाते हैं, लेकिन आपको भिन्न के भाग बनाने से पहले आपको भिन्न का गुना सही ढंग से आना चाहिए, तभी आपको भिन्न का भाग आराम से बनेगा। तो भिन्न का भाग कैसे बनता है, तो देखिए इसको पहले हम चिन्ह बदल लेते हैं, यानी यहाँ पर हम लिखते हैं, इसको लिखेंगे छः बटे नौ गुना भाग ना है, इसको गुना बना लेंगे, गुना नौ बटे बारह को लिखेंगे बारह बटे नौ लिख दिए। अब इसको काटेंगे, क्या करेंगे, काटेंगे। तो काटते हैं, तीन दूनी छः, तीन तिया नौ, तीन से तीन चौक बारह, कट गया। अब कुछ नहीं कट रहा, तो यानी ऊपर कितना है, दो गुना चार, दो चौक आठ, और नीचे है नौ, तो आठ बटे नौ हमें क्या हो गया, आंसर हो गया, ये आठ बटे नौ है। इस तरह आपने देखा कि bhinn ka jod, bhinn ka ghatao और भिन्न का गुना और भिन्न का भाग बना लिए हैं। I hope कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, धन्यवाद।